तो आज हमारे पास है दोस्तों Bajaj Pulsar N250, जो कुछ टाइम पहले ही लॉन्च हुई थी इंडियन मार्केट में। इसका in depth walk around and review करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले ये इंट्रो देखिए आप।
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop.
Welcome back to my channel, मैं हूं The Bikerdude. एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का और लेकर आए आपके लिए एक नई बाइक आज Bajaj Pulsar N250, जो कि कुछ ही टाइम पहले लॉन्च हुई थी। जी हाँ दोस्तों, बजाज ने अपनी दो बाइक्स लॉन्च की थी 250 सीरीज़ में, एक n250 और एक F250। तो ये है n250 और पर्सनली जो मैं ओपिनियन बताऊँ, मैंने F250 भी देखी है, बट मुझे ये बाइक बहुत पसंद आ रही है और, और लोगों को भी ये काफ़ी पसंद आ रही है n250। काफ़ी एग्रेसिव लुक है, स्टाइलिंग काफ़ी बढ़िया है, मतलब हैंडसम बाइक है। और कलर्स की बात करें तो दो कलर्स यहाँ मिलते हैं, रेसिंग रेड और टेक्नो ग्रे। हम रिव्यू कर रहे हैं टेक्नो ग्रे को। इसका जो ऑन रोड प्राइस है वो भी मैं बता दूं, ऋषिकेश उत्तराखंड में जो इसका ऑन रोड प्राइस है वन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड है, एक लाख तिरसठ हज़ार रुपये, जो कि मुझे लगता है काफ़ी बढ़िया है, वर्थ है ये बाइक। उसके फीचर्स भी मैं सारे बताऊंगा आगे आपको, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको पता है क्या करना है यार, बाइक को ज़रूर सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने डाली हुई है, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और Instagram पर अगर आप हैं तो भाई को भी वहाँ पर फॉलो करो। ढाई सौ सीसी का नया इंजन यहाँ आपको मिलता है देखने को, और ऑन पेपर बात करें तो two forty nine point zero seven CC की डिस्प्लेसमेंट है। वहीं single cylinder four stroke two valves oil cooled fuel injection यहाँ इंजन मिलता है, जो कि बी एस सिक्स कंप्लायंट है। मैक्सिमम पावर की बात करें तो twenty four point five P S at eight thousand seven hundred fifty R P M है, और जो मैक्सिमम टॉर्क है twenty one point five N M at six thousand five hundred R P M है। यहाँ बात करेंगे इसकी लुक्स एंड स्टाइलिंग की, तो जैसे मैं बोल रहा था काफ़ी एग्रेसिव लगता है और स्टाइलिंग भी बहुत ही बढ़िया है। कलर यहाँ पे जो है ये है टेक्नो ग्रे है। पीछे की तरफ आप देखेंगे n250 की ब्रांडिंग है और रेड कलर के स्टिकर्स लगे हुए हैं। ऐसे ही आगे भी रेड कलर के एंड ब्लैक में भी आपको स्टिकर्स देखने को मिलेंगे। ऊपर आपको पल्सर की ब्रांडिंग लिखती है जो कि थ्री डी में है और काफ़ी बढ़िया लगता है। ये देखिए बीच में 150 है, 125 सीसी बाइक्स में जो पुरानी वाली थी उनमें स्टिकर्स आ रहे थे पल्सर के, वो उतने अच्छे नहीं लगते, बट ये जो थ्री डी वाले हैं ये बहुत मस्त लगते हैं। आगे से लुक देखेंगे बहुत ही कातिल वाला लुक बनता है इसका। तो जो फ्रंट का डिज़ाइन है बाइक का, आगे से कुछ ऐसा लुक देखने को मिलता है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। विंडशील्ड या विंड स्क्रीन ऊपर आपको देखते हैं वो नहीं मिलती यहाँ पे। और देखेंगे हेडलैम्प यहाँ पे बात करें तो जो हेडलैम्प यहाँ पे है आपको bi functional LED projector headlamp with position lamp मिलते हैं। डीआरएल्स भी है, एलईडी हेडलैम्प्स है और ये मैंने ऑन कर दिए हैं। ये देखिए ये इंडिकेटर्स है साइड में, यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर्स है और ये नंबर प्लेट के लिए जगह दी गई है। तो ये अपन ने अभी चाबी घुमा दी और डीआरएल जल रहे हैं। तो ये दिन का टाइम है, अभी भी दिख रहा है, इतने बढ़िया ब्राइट है काफ़ी, और रात में तो और ही कूल लगने वाले हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको एम टी फिफ्टीन की तरह लगता है और काफ़ी लोग बोल भी रहे थे, मुझे भी लग रहा है। लेकिन अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो ये अलग है उससे और काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार। आगे से फ्रंट लुक इसका बहुत ही सेक्सी है। बढ़ते हैं इसके व्हील्स की तरफ, तो यहाँ जो एलॉय व्हील्स हैं बढ़िया लगते हैं देखने में और पहले जैसे ही आते हैं आपको कहीं ना कहीं लगेंगे। और देखेंगे आप रिम्स पे इसके रेड कलर के स्ट्राइप्स हैं तो वो भी देखने में बढ़िया लगते हैं। एम आर एफ ब्रांड के टायर्स इस बाइक के साथ आपको देखने को मिलते हैं। वहीं अगर मैं साइज़ की बात करूँ, फ्रंट टायर का जो साइज़ है 180 17 इंच का है, ट्यूबलेस टायर है दोनों ही। वहीं यहाँ ब्रेक्स की भी बात करें तो डिस्क ब्रेक आती है फ्रंट में, रियर में, दोनों में, और सिंगल चैनल एबीएस की बाइक है। फ्रंट में जो डिस्क ब्रेक है 300 सौ mm की डिस्क ब्रेक मिलती है आपको, तो ब्रेकिंग भी ठीक है। डुअल चैनल एबीएस दे सकते थे लेकिन ठीक है सिंगल चैनल एबीएस दिया है, लेकिन प्राइस पॉइंट भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया है। वहीं जो सस्पेंशन है फ्रंट में टेलीस्कोपिक 37 mm का है। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो एक काउल आपको मिलता है और काफ़ी बढ़िया डिजाइन है उसका भी, बाइक को बढ़िया लुक देता है। एक हॉर्न यूनिट और लेग गार्ड्स मिलते हैं। और यहाँ आप सामने देखेंगे 250 सीसी का एकदम नया इंजन जो कि D T S I twin spark technology के साथ आता है, जो कि बी एस सिक्स कंप्लायंट है, single cylinder four stroke two valves है। गियर्स की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ इस बाइक में पांच गियर्स लगते हैं एंड क्लच जो है असिस्टेंट स्लीपर क्लच है, तो वो भी स्मूथ थोड़ा राइड हो जाएगी। वहीं जो राइडर फुटरेस्ट है वो भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का है। और जो पिलियन फुटरेस्ट है वो रबराइज तो नहीं है, एल्यूमिनियम फिनिश में है तो ठीक है वो भी। और यहाँ आपको एक साड़ी गार्ड और रियर टायर हगर भी मिलता है इसके साथ। तो भैया ये पीछे से इसका लुक बनता है या रियर लुक इसका ऐसा दिखता है। और टेल लैंप आप देख सकते हैं काफ़ी कूल सा डिज़ाइन दिया गया है, मतलब मस्त लगता है देखने में, और ब्राइट भी वो काफ़ी है। एलईडी टेल लैंप यहाँ मिलता है, हेडलैम्प भी एलईडी है, टेल लैंप भी एलईडी है, वही विंकर्स है जो वो भी एलईडी है, और नीचे की तरफ आपको नंबर प्लेट के लिए जगह दी गई है। और ये आप देख रहे हैं इसका रियर टायर, और जैसे मैंने बताया था दोनों ही टायर ट्यूबलेस है, एमआरएफ ब्रांड के टायर्स यहाँ आते हैं। रिम में स्टिकर लगा है रेड कलर का, तो काफ़ी बढ़िया देखने में लग रहा है। वहीं रियर टायर के अगर हम साइज़ की बात करें तो 130 70 17 17 इंच का है ट्यूबलेस टायर, 130 mm का। वहीं जो रियर में ब्रेक है 230 mm की डिस्क ब्रेक मिलती है। आगे डिस्क बड़ी है 300 mm की और सिंगल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक है। वहीं जो रियर में सस्पेंशन है मोनोशॉक विद नाइट्रॉक्स है। एग्जॉस्ट या जो इसका मफलर देखिए छोटा सा है लेकिन बहुत ही मतलब कूल लुक बनाया गया है बाइक के साथ, काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में, छोटा सा है। और ये साउंड कैसा करता है ये सुनिए आप। D T S I twin spark की ब्रांडिंग है इस तरफ से इंजन पे भी। किक स्टार्ट के साथ ये बाइक नहीं आती भैया, 125 सीसी बाइक्स में नहीं आ रहा तो इसमें कहाँ से आएगा। स्प्लिट सीट्स के साथ ये बाइक आती है और देखेंगे आप यहाँ से कि आगे वाली कितनी नीचे पीछे वाली कितनी ऊपर है, ज़्यादा फर्क नहीं है। तो ओल्ड कोई बैठता है या कोई लेडीज़ बैठती है तो ज़्यादा मतलब उतनी दिक्कत नहीं होने वाली। और सीट्स की बात करें तो आगे वाली और जो पिलियन है दोनों ही काफ़ी बढ़िया है, वाइड है काफ़ी और कंफर्टेबल वाइज भी ठीक है। पीछे वाली सीट पे पल्सर की ब्रांडिंग देखेंगे आप और पीछे वाली की कंफर्ट कैसी है वो जब बैठेंगे तभी पता चलेगा। बाकी पीछे की तरफ स्प्लिट ग्रैब रेल्स भी आपको मिलते हैं। फ्यूल टैंक को यहाँ पे काफ़ी बढ़िया बनाया गया है, पल्सर की ब्रांडिंग भी है और वेंट्स वगैरह भी आप देख रहे हैं यहाँ पे ये दिए गए हैं। तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी की इसकी बात करें तो यहाँ चौदह लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। वहीं माइलेज की बात अगर बताऊँ तो ए आर ए आई ने जो माइलेज बताया थर्टी नाइन किलोमीटर पर लीटर बताया गया है और जो ओनर रिपोर्टेड माइलेज है थर्टी फाइव किलोमीटर पर लीटर का है। बाकी दोस्तों ये डिपेंड करता है आप कैसे राइड करते हैं, कैसे मेंटेन रखते हैं बाइक को, बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। बढ़ते हैं इसके हैंडल बार की तरफ तो जो उसका डिज़ाइन देखेंगे काफ़ी बढ़िया लग रहा है, कूल सा लग रहा है। और बटन्स की भी बात करते हैं तो left side of handle bars की तरफ चलते हैं पहले।
बैकलिट बटन्स यहाँ पे आपको मिलते हैं जो कि पहले भी पल्सर्स में आते रहे हैं। Left side of handle bar में जो बटन है आगे की तरफ पासिंग स्विच, फिर आता है आपका high beam low beam button, indicator button, horn का बटन दिया गया है। वहीं right side of handle bar में जो बटन है एक किल, किल स्विच आपको मिलता है और इंजन स्टार्ट करने के लिए बटन दिया गया है। एक और यहाँ पे फीचर है आगे की तरफ फ्यूल टैंक पे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक आपको चार्जिंग पॉइंट दिया गया है, फ़ोन चार्ज करने के लिए यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी लोग हैंडल बार पे अपने मोबाइल होल्डर लगाते हैं तो नेविगेट वगैरह करते हैं, साथ ही साथ यहाँ से आप अपना चार्ज भी कर सकते हैं फ़ोन। ऐसी चाबी आती है अपनी पल्सर n250 के साथ जिसमें दोनों तरफ बजाज का लोगो है। फाइनली बढ़ते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। तो यहाँ बहुत ही सेक्सी सा आपको बढ़िया लुक वाला एक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है और ऐसे कुछ ये स्टार्ट होता है। बेजललेस है, इन्फिनाइट डिस्प्ले आप देख रहे हैं। डे टाइम है तो विजिबिलिटी आप देख सकते हैं कि कितनी लाइटिंग मतलब दिखती है इसमें दिन के टाइम, और रात में तो काफ़ी बढ़िया दिखेगा ये। वहीं बात करें फीचर्स की तो लेफ्ट साइड में आपको अलर्ट्स वगैरह सारे मिलते हैं, बी एस सिक्स इंजन और बाकी सब। बीच में टेकोमीटर है, आर पी एम आप देख सकते हैं, बजाज की भी ब्रांडिंग है। वहीं राइट साइड में एक छोटी सी डिस्प्ले मिलती है जिसमें फ्यूल गॉज, टाइम, स्पीड और गियर इंडिकेटर भी है, तो ये सब आप देख सकते हैं। और मतलब डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है। वहीं दो ट्रिप मीटर्स इसमें आते हैं और ऑडोमीटर डिजिटल है, स्पीडोमीटर डिजिटल है, टेकोमीटर एनालॉग है, ट्रिप मीटर भी डिजिटल है। तो लो फ्यूल इंडिकेटर मिलता है, लो ऑयल इंडिकेटर मिलता है। वहीं कुछ और बताऊं, गियर इंडिकेटर मैंने बताया, क्लॉक भी बताया, फ्यूल एफिशिएंसी और रेंज इंडिकेटर भी यहाँ भी आपको देखने को मिलता है। नीचे दो बटन्स हैं जिनसे हम टॉगल कर सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन मैंने पता नहीं काम नहीं कर रहा, मैंने वहाँ से किल स्विच भी ऑन किया हुआ लेकिन ये नहीं चल रहा। इसके डायमेंशंस की बात करें दोस्तों, जो व्हील बेस है 1351 mm का है, सीट हाइट है जो राइडर की 795 mm की है, ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm, कर्ब वेट 162 केजी का है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं जो कि 14 लीटर की है। तो ये हमने in depth walk around and review किया है, स्पेक रिव्यू। और बात करते हैं कि कैसी है ये, क्या आपको लेनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही एग्रेसिव लुक है, बढ़िया लुक लग रहा है। बाकी आपको मतलब अगर एफ टू फिफ्टी पसंद आती है तो आप वो भी देख सकते हैं। मुझे पर्सनली ये बहुत ही बढ़िया लगी है और कलर ये वाला भी बहुत ही सेक्सी है। स्टाइलिंग ज़बरदस्त की गई है और टॉर्क और पावर भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करेगी बाइक। वहीं इसके कुछ सिमिलर बाइक जो आप लोग कंसिडर कर सकते हैं, के टी एम टू फिफ्टी आती है, यामाहा एफ जी ट्वेंटी फाइव, बजाज की खुद की डोमिनार टू फिफ्टी आती है, टू ट्वेंटी एफ भी आप देख सकते हैं, एफ टू फिफ्टी जो अभी नहीं आई है इसके साथ ही हस्कवर्ना स्वार्टपिलेन टू फिफ्टी आती है, सुजुकी में जिक्सर आती है। तो ये सब आप कंसिडर कर सकते हैं और भी काफ़ी सारी देख सकते हैं। और प्राइसिंग की बात हम ऑलरेडी स्टार्टिंग में कर चुके हैं। इसका जो ऑन रोड प्राइस है ऋषिकेश उत्तराखंड में one lakh sixty three thousand, एक लाख तिरसठ हज़ार है। तो ये था एक detailed walk around and spec review Bajaj Pulsar N two fifty का। वीडियो पसंद आई हो या इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो भैया लाइक जरूर करें, कमेंट करके बताओ क्या इस बाइक में आपको सबसे बढ़िया लगा और क्या आप इसे खरीदने वाले हैं। सब्सक्राइब तो करना मत भूलना भैया, जरूर सब्सक्राइब करें, Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep riding and keep smiling.